सुरेंद्र राजपूत, आप तैयार हैं? एक तरफ ये राजा हैं प्रधानमंत्री मोदी, दूसरी तरफ आपके <laughs> ऊंट घोड़ा हाथी। <laughs> माफ करिए, मैं विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट कह रहा हूं ये बात।
नहीं सर, हम जानते हैं आपको। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, मैं आपके छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के चैनल भोपाल में बैठ करके ये डिबेट कर रहा हूं। तो भोपाल में हूं इस वक्त, तो सारी चीजें देख रहा हूं, समझ रहा हूं।
एक शेर हो जाए सुरेंद्र भाई।
और विनोद भाई ने चूंकि हाँ हाँ जी बिल्कुल, आपने शेर का कहा था, तो ये नरेंद्र मोदी जी और भाजपा के ऊपर है। कहते हैं ना, दुविधा में फंसे लोग और सुविधा में फंसे लोग करते हैं बात जंगल की, गमले में उगे लोग। ये लोग गमले में उगे हुए लोग हैं, ये जंगल की बात कर रहे हैं आज की डेट में। तो मेरा तो तीन चार चीजों में बड़ा स्पष्ट मानना है आरपी सिंह साहब, अच्छे भले इंसान हैं आप, आपने बड़ी बड़ी बातें कर दी, तो मैं आपको पहले तीन स्थितियां क्लियर कर दूं। हमारे यहां अशोक gehlot जी के नेतृत्व में चुनाव लड़ा जा रहा है, वो मुख्यमंत्री हैं। हमारे यहां भूपेश बघेल जी के नेतृत्व में चुनाव लड़ा जा रहा है, वो मुख्यमंत्री हैं और होंगे। हमारे यहां मध्य प्रदेश में कमलनाथ जी के नेतृत्व में चुनाव लड़ा जा रहा है और कमलनाथ जी हमारे मुख्यमंत्री पद के प्रत्याशी हैं। तीनों जगह पर हमारे यहां स्थितियां बिल्कुल क्लियर हैं, नंबर एक। नंबर दो, आपके यहां पहली बार ऐसा हो रहा है कि तीनों जगह पर भारतीय जनता पार्टी ने लड़ने से पहले लड़ने से पहले नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में हार मान ली है। उन्होंने साफ कहा कि कमल के निशान को देख लो। कमल का निशान लोगों ने कर्नाटक में भी देखा, कमल का निशान लोगों ने हिमाचल में भी देखा, और कमल के निशान के चक्कर में नरेंद्र मोदी जी ने 10-10 दिन, जब मणिपुर पूरा खून से लथपथ था, मणिपुर लाल था, वहां की महिलाएं नंगी करके परेड की जा रही थी, उस ड्यूरेशन में नरेंद्र मोदी जी कमल के निशान को लेकर के 10 दिन रोड शो कर रहे थे कर्नाटक में। उसके बाद भी वहां की जनता ने कहा कि मोदी जी अब आप चलो, आपको याद रखेंगे, आपका सूर्य अस्तांचल की ओर है, आपका सूर्य छिप रहा है, आप जाइए यहां से, कृपा कीजिए। और वहां की जनता ने हमें एक भारी बहुमत दिया। उसी तरीके से नरेंद्र मोदी जी यहां झूठ बोल रहे हैं, छल कर रहे हैं, कपट कर रहे हैं, प्रपंच कर रहे हैं तीनों राज्यों में। और लगातार मोदी जी यहां पर अपनी भाषाई संयम को भी खो दे रहे हैं, Congress को उल्टा सीधा कहने के चक्कर में, और अपने लोगों को भी बेइज्जत कर रहे हैं। आप बताइए विनोद जी, आप तो बहुत पुराने पत्रकार हैं, संजय भाई भी बताएंगे कि आज तक उन्नीस सौ बावन से कोई एक ऐसा चुनाव बता दीजिए जिसमें कोई पदेन मुख्यमंत्री हो और वो चुनाव लड़ना चाह रहा हो, उसका पहली लिस्ट में चुनाव में नाम ना हो। कोई चाहे Congress का, सपा का, बसपा का, भाजपा का, किसी भी दल का, आप बता दीजिए, पहली बार शिवराज सिंह चौहान को बेइज्जत करके चुनाव लड़ाया जा रहा है, बेइज्जत करके। वहां पर नरेंद्र सिंह तोमर पे भरोसा कर लिया इन लोगों ने, लेकिन माधवराव सिंधिया के लड़के, सॉरी क्या नाम, ज्योतिरादित्य सिंधिया पर भरोसा नहीं किया। आपके सामने है मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में विभीषण कह रहे हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया को, भारतीय जनता पार्टी के मुरलीधर राव, शिवराज सिंह चौहान, बाकी सारे नेता लगातार उनको और उनके साथियों को विभीषण कह रहे हैं। इनको यहां पर चुनाव लड़ने के लिए कैंडिडेट नहीं मिल रहे। आखिरी में देखिएगा कि कहीं ना कहीं ये लोग जो है वो कौन सा railway station, Rani Durgavati railway station बनाया था ना नरेंद्र मोदी जी ने अभी तीन दिन पहले, उसी क्षेत्र से ये लोग विधानसभा का चुनाव मोदी जी को लड़ाएंगे और भोपाल से या ग्वालियर से लड़ा देंगे अमित शाह को। हमारे यहां पर पूछ रहे हैं ये लोग, हमारे यहां स्पष्ट नीति है, स्पष्ट नेतृत्व है और स्पष्ट हमारे यहां वक्ता है, प्रवक्ता है।
अच्छा, नहीं नहीं नहीं, एक सेकंड, एक सेकंड सुरेंद्र भाई, एक सेकंड रुकिएगा, एक सेकंड। आपकी बातें मैंने बहुत ध्यान से सुनी, बहुत ध्यान से सुनी मैंने आपकी बातें।
आपके आपके यहां पर जी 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 बोलिए ना।
आपने जो तीनों राज्यों में स्थिति स्पष्ट की विनोद जी, इन्होंने कहा भूपेश बघेल हमारे चेहरे भी हैं, हमारे सिटिंग CM भी हैं और जीते तो वो CM बनेंगे।
हाँ बोलिए।
फिर उन्होंने कहा कि वहां कमलनाथ हमारे चेहरे भी हैं और जीते तो CM बनेंगे।
तो CM है। हाँ,
लेकिन राजस्थान के बारे में बड़ी चतुराई से
इतना कहा कि CM है, उनके नेतृत्व में चुनाव लड़ा है।
वो <laughs> वो CM है, सिटिंग CM है और उनके चेहरे पर हम चुनाव लड़ रहे हैं। उनके आगे सुरेंद्र राजपूत ने यह नहीं कहा कि जीते तो वो CM बनेंगे।
नहीं नहीं,
ये क्यों संकोच हो गया सुरेंद्र भाई?
बताइए।
वही मुख्य नहीं नहीं जी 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 हम बता रहे हैं ना आपसे, वो मुख्यमंत्री हैं, उन्हीं के नेतृत्व में चुनाव लड़ा जा रहा है और वही मुख्यमंत्री हैं, बहुत स्पष्ट है।
<laughs> आपको तो
नहीं वो
और आप लोग जो चतुराई कर रहे हैं, मैं आपसे बताऊं
वही तो हम कह रहे हैं।
नहीं, वही मुख्यमंत्री हैं या बनेंगे आगे चल के अगर सरकार आती है तो?
विनोद भाई और मानक जी, सुनिए सुनिए सुनिए, मैं दूर बैठा हूं आपसे, लेकिन मैं मैं आ, मैं मुख्यमंत्री हैं सर, वो मुख्यमंत्री का पद खाली नहीं होगा।
हाँ
आप जान लीजिए मुख्यमंत्री का पद कहां खाली है।
ओके,
आप इस चीज को देखिए ना, मुख्यमंत्री पूरी तरीके से पूर्णकालिक मुख्यमंत्री हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, कतई कोई दिक्कत नहीं है।
नहीं नहीं, आपने जैसे अभी भूपेश बघेल का भी पद खाली नहीं है ना, आपने तो उनके लिए कहा बनेंगे, अशोक gehlot के लिए आप अभी भी संकोच कर रहे हो बनेंगे कहने में, ये क्या मामला है?
और मैं आपको एक बात बताऊं, मैं तो चाहता हूं, मैं अनुराग से एक चीज से सहमत हूं जी, हाँ हाँ
जो MP में बीजेपी कर रही है।
हाँ।
नहीं, संको मैं वो भी बता देता हूं, अशोक gehlot अशोक gehlot जी ने, हम तो चाहते हैं कि वही मुख्यमंत्री बनेंगे, लेकिन अशोक gehlot जी का अपना एक स्टेटमेंट है, उन्होंने कहा था कि भाई मैं तो मुख्यमंत्री पद छोड़ना चाहता हूं, मैं उनके उस स्टेटमेंट का सम्मान कर रहा हूं,
मानक मेरे से एक छोटी टिप्पणी ले लेना।
हाँ आ रहा हूं आरपी सिंह जी, आ रहा हूं।
वरना वो मुख्यमंत्री हैं भी और मुख्यमंत्री बनेंगे भी।
Okay okay, all right. RP Singh ji बोलिए जल्दी से, क्या कहना चाह रहे थे?
हैं? और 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 मैं आपसे बताऊं आरपी भाई, थोड़ा सा संयम रखिए, थोड़ा सा संयम।
बोलिए बोलिए
अच्छा बोलिए सुरेंद्र राजपूत, बोलिए, कंप्लीट करिए, बोलिए बोलिए।
बोलिए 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 बोलिए। अरे आपका छूट है, बोलिए दोस्त।
जी जी जी। और मैं दूसरी बात जो आपसे जी जी मैं दूसरी बात आपसे कह रहा था, नहीं क्या पूछा था आरपी सिंह जी, मैं सुन नहीं पाया था। मैं आपको एक चीज खाली कह देता हूं कि एक बड़ा पुराना सा और शेर याद आ गया आपके लिए आरपी सिंह जी।
मैंने पूछा ही नहीं कुछ सर।
अच्छा ठीक है। कहते हैं ना कि जब कश्ती साबित सालिम थी, साहिल की तमन्ना किसको थी, अब ऐसी शिकस्ता कश्ती में साहिल की तमन्ना कौन करे। नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में 2014 में नरेंद्र मोदी चढ़ते हुए सुबह के 9 बजे के सूरज थे, 2019 में नरेंद्र मोदी 2 बजे के सूरज थे और अब 2023 और 24 में नरेंद्र मोदी 5 बजे के सूरज हैं और 24 में 6 बजे के सूरज हो जाएंगे। यानी डूबते हुए सूरज हैं, इनके ऊपर इनके अपने लोग अब भरोसा नहीं कर रहे हैं, इसीलिए ये दोबारा से कमल निशान को लेकर के आ रहे हैं। 14 से लेकर के 23 तक कहां चला गया था इनका कमल का निशान, जब सिर्फ कहते थे नरेंद्र मोदी नरेंद्र मोदी नरेंद्र मोदी।
ओके, आरपी सिंह जी बोलिए जल्दी से। आरपी सिंह जी, आरपी सिंह जी बोलिए।
मानक भाई, आ, मैं आपको राजीव शुक्ला जी का बयान भेज दूंगा, मैंने नाम लेने से हिचकिचाता था, मुझे नाम लेना पड़ रहा है, उनका बयान भेज दूंगा। उन्होंने स्पष्टता से कहा हमारा छत्तीसगढ़ के अंदर, और छत्तीसगढ़ के इंचार्ज है, हमारा छत्तीसगढ़ अंदर कोई CM का कैंडिडेट नहीं है। मैं आपको अभी अभी तुरंत जैसे मेरा पाठ खत्म होगा मैं आपको उनका बयान भेज दूंगा आपके ध्यान के लिए। तो असल में क्या है कि आज तक इनसे अभी तक मध्य प्रदेश की सूची नहीं तैयार हो रही, हमारे तो कैंडिडेट डिक्लेयर हो गए, हमारे कैंडिडेट उन पे काम कर रहे हैं, इनको दिक्कत हो रही है इस बात से कि हमने पहले क्यों काम कर रही है, हमारी अपनी रणनीति, हमने पहले अपनी तैयारी करके अपने कैंडिडेट डिक्लेयर कर दिए वहां पर। और जहां तक राजस्थान की बात है, ये कह नहीं सकते, मैं चैलेंज देता हूं, ये कह नहीं सकते कि हमारे अगर, हालांकि इनका सुपड़ा साफ होने वाला, मेरी बात नोट करना और मैं आपकी डिबेट में बैठूंगा, और ये मैं नहीं, ये राहुल गांधी ने खुद मान्य किया कि राजस्थान में तुम्हारी टक्कर है।
चलो मैं बता दे रहा हूँ।
जब टक्कर कहते हैं तो, तो हारने वाली बात है। तो राजस्थान के अंदर ये अपना मुख्यमंत्री का नाम दे नहीं सकते कि gehlot साहब हमारे मुख्यमंत्री होंगे, क्यों पता इनको हार रहे हैं वहां पर, हम काहे को
मानक जी,
Okay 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 okay, all right.
उनको अपनी तरफ से घोषणा करें।
Sanjay Kumar एक कमेंट, उसके बाद अनुराग भदौरिया।
मानक
संजय जी, ये पीएम CM की लड़ाई राज्यों के चुनाव में क्या, किन फैक्टर्स पे डिसाइड होती है?
नहीं नहीं, मुझे थोड़ा जवाब दे लेने दीजिए प्लीज सर, प्लीज मुझे जवाब दे लेने दीजिए,
एक तरफ पीएम, एक तरफ CM. सुरेंद्र भाई एक सेकंड रुकिएगा, अनुराग भदौरिया नहीं बोले। संजय जी से एक कमेंट, फिर अनुराग भदौरिया, फिर आ रहा हूं।
5 सेकंड का जवाब, सिर्फ सिर्फ 5 सेकंड
पाँच सेकंड जवाब होता ही नहीं।
ओके लीजिए लीजिए, दस सेकंड दिए आपको सुरेंद्र राजपूत, दस सेकंड।
सर। मैं आपको बताता हूं, पहली चीज तो आरपी सिंह साहब पता नहीं कौन से मति भ्रम का शिकार है, जैसे भाजपा में मोदी जी मति भ्रम का शिकार हो गए। हमारे छत्तीसगढ़ के प्रभारी जो हैं वो कुमारी शैलजा हैं, राजीव शुक्ला नहीं है, पहली
हो गया,
कुमारी शैलजा जी का
चीज,
अब आगे बढ़िए,
भी बयान भेज दूंगा, कुमारी शैलजा जी का भी बयान भेज दूंगा, चिंता मत करिए,
ठीक है ना, इस चीज को बहुत क्लियर आप समझ लीजिए। दूसरी चीज, अशोक, अरे
राजीव जी
उनका भी बयान
भाई काहे
छत्तीसगढ़ से
भेज दूंगा,
अब बीच
सांसद है राज्यसभा के।
उनका भी बयान है, मैं भी भेज रहा हूं।
आप आप आप, आप बीच में मत बोलो प्लीज, बीच में मत, बीच बीच में मत बोलो
चलिए अब हम लोग बोल लें।
अच्छा आप रुक जाइए, अब एक सेकंड रुक जाइए, टाइम अब मेरे पास टाइम कम बचा है।
प्लीज, प्लीज बीच में मत बोलो।
संजय जी जल्दी।